नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9news। क्या वाकई में देश के प्रधानमंत्री narendra modi ने pulwama घटना में बहुत बड़ी गलती कर दी? क्या मोदी सरकार से बहुत बड़ी चूक हो गई और इस बात को वो न मानने की वजह से आज फंसती नजर आ रही है? क्या मोदी जी की कुर्सी खतरे में आती नजर आ रही है? चलिए बारीक से पूरा मामला आपको समझाते हैं। हुआ ये कि 2019 के वक्त pulwama घटना हुआ था। आप जानते हैं कि उसमें 40 हमारे जवान शहीद हो गए थे। और किस तरीके से राजनीति हुई। जब विपक्ष सवाल पूछ रहा था तो मोदी सरकार पूछ रही कि जवानों पे जो है राजनीति कर रहे हैं और उसके सबूत मांग रहे हैं। लेकिन भैया अब तो पूर्व राज्यपाल satya pal malik ही खुलासा कर रहे हैं कि अगर वो 5 एयरक्राफ्ट भेज देते, अगर, अगर आसान भाषा में कहें कि जहाज भेज देते, हेलीकॉप्टर भेज देते, तो उन जवानों की जो है जान बच जाती। और यही बात मोदी जी उस समय फ़ोन करके पूछ रहे थे, क्योंकि मोदी जी फिल्म की शूटिंग भी करवा रहे थे, तो कह रहे थे मेरे पास तो फ़ोन नहीं था। जब उन्होंने सत्यपाल को फ़ोन किया, satya pal malik को, <clears throat> तो उन्होंने कहा कि सर जल्दी से आप जो हेलीकॉप्टर भेज दीजिए ना, जवानों की जान बच जाएगी, क्योंकि ये सेंसिटिव इलाका है। लेकिन उन्होंने कहा कि तू चुप हो जा, ये बात satya pal malik के बयान है। उसके बाद congress कैसे हमलावर हो रही है, जरा गौर से सुनिए।
pulwama पे जो कहा उन्होंने, तुम चुप रहो, ये प्रधानमंत्री के शब्द हैं। हमें मालूम है आप कैमरा प्रेमी व्यक्ति हैं, जिम कॉर्बेट में थे जब आप ये pulwama का की दुखांतिका हुई, जहां 40 जवान हमारे शहीद हुए। एक ढाबे पर आकर उन्होंने satya pal malik जी को फोन किया और बोला, कहो सतपाल क्या हुआ। फिर जब इन्होंने कहा कि हमारी लापरवाही से हुआ है, तो कहा तुम चुप रहो, ये कोई और चीज है। ये शब्द बड़े ध्यान से सुनिएगा, ये कोई और चीज है। ये क्या चीज है ये आप लोग बेहतर समझते होंगे। satya pal malik जी ने कई चीजें कही हैं और कई चीजें कहते कहते रुक गए हैं। उनकी चुप्पी बहुत बड़ी खबर बनती है, जो उन्होंने कहा उससे भी बड़ी खबर उनकी चुप्पी भी बनती है। कहां वो चुप हो जाते हैं, कहां वो शब्द रोक देते हैं, कहां वो लिहाज रख रहे हैं, ये सब समझने वाली बातें हैं। एनएसए की क्या भूमिका रही, एनएसए ने भी इनको सलाह दी कि इस पर आप कुछ मत बोलिए, लापरवाही के बारे में कुछ मत बोलिए। जिस देश का प्रधानमंत्री अपने 40 जवानों की शहादत पर वहां के राज्यपाल को कहता है कि कुछ मत बोलिए, उस देश का क्या दुर्भाग्य है वो आपके सामने। प्रधानमंत्री जम्मू कश्मीर के बारे में इग्नोरेंट और इल इन्फॉर्म्ड हैं। ये satya pal malik जी इल इन्फॉर्म्ड शब्द उनके हैं। इतना महत्वपूर्ण राज्य, इतना संवेदनशील राज्य, लेकिन प्रधानमंत्री का एटीट्यूड क्या है? मस्त में है अपने, मस्ती में है अपने, टू हेल विथ इट। ये सब satya pal malik जी के शब्द हैं, हमारे नहीं।
आपने देखा इस कांग्रेस के बयान को। और अब इसके बाद सवाल है कि क्या मोदी जी जवाब देंगे? क्या अजीत डोभाल जो राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं, क्या वो जवाब देंगे? दर्शकों, ये बहुत बड़ा खुलासा है। और अगर अब भी बीजेपी इस बात पे नहीं बात करती है, देखिए गोदी मीडिया तो दरअसल देश का सबसे बड़ा हत्यारा वही है लोकतंत्र का, वो तो इस मसले को उठाएगा नहीं, क्या कि मोदी जी की और कांग्रेस मोदी सरकार की चा, चापलूसी और चाटुकारिता तलवे चाटने में लगी हुई है। लेकिन ये मुद्दा बहुत बड़ा है क्योंकि 40 जवान के शहीदों की बात है। अगर ये सही है, ये खुलासा जो दावे किए जा रहे हैं, तो इस पर सरकार को जवाबदेही होना चाहिए। देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहे SPN9NEWS। नमस्कार।